जब मेरे शरीर में बाबा आए थे तो मेरे को कुछ पता नहीं रहता, शमशान में ले जाते थे उस समय तो मेरे को याद नहीं रहता था, तो मेरे को वापस जैसे होश आता था तो मेरी हालत ऐसे खराब हो रखी थी जैसे बस।
हम्म। हम्म। होश शमशान के अंदर ही आता था या घर पे?
हाँ शमशान नहीं, शमशान में आता था। एक ऐसा केस आया था मेरे पास जिसके तीन शक्तियां लगी हुई थी, तीन शक्तियां लगी हुई थी और शमशान से लगी हुई थी, उसके शरीर को चीरने लग जाती थी।
अच्छा। अच्छा।
आज वो निशान उसके शरीर पे है।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका भाई RkR आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं कहां पर पहुंच चुका हूं और किस हस्ती के साथ में हूं और किन बाबा के पुजारी के साथ में हूं यार। सबसे पहले तो आपने जो थंबनेल देखा है उसके हिसाब से मैं बता दूं कि आज मैं चमत्कारी धाम मसानिया धाम ऊंटड़ा किशनगढ़ के अंदर है, वहां पर फिलहाल मौजूद हूं। और आज उनके जो सेवक है, उनके पुजारी है, वो मेरे साथ में मौजूद है। हम उनसे बहुत सारी बातें करेंगे, ठीक है, एक एक चीज जानेंगे उनसे, बारीकी से हर क्वेश्चन करेंगे और पूछेंगे कि आखिर इतना सब चमत्कार कैसे होता है। क्योंकि यार सबसे पहले तो जैसे आपके दिल में है ना वो सब कुछ जानने की, वैसे ही मेरे दिल में भी है कि मैं भी उनसे जानूं कि इतना सब कुछ चमत्कार, इतनी भीड़ जो आती है, जो यहाँ पर ये धाम है पूरा, और जहां पर मैं बैठा हूं अभी फिलहाल मंदिर मेरे पीछे की तरफ है, आपको शो रहा होगा वीडियो में, ठीक है। सबसे पहले तो जो हमारे पुजारी है यहाँ के, उनसे हम बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आपका नाम बताएं आप।
हमारा नाम राजूलाल।
राजूलाल।
हम्म।
अच्छा, तो यहाँ पर कितने कितने साल पुराना है ये धाम?
मेरा तीन साल।
तीन साल हो गए यहाँ पर।
हाँ, वैसे तो वर्षों से चल रही है दादा परदादाओं से, लेकिन अब मेरे अंदर तीन चार साल से आना स्टार्ट हुआ है बाबा।
अच्छा, मतलब ये पुरखों का दिया हुआ है, मतलब एक इष्ट देवता हो गए अपने जो पुरखों से चल रहे हैं।
हाँ, पुरखों। हाँ, इष्ट देवता है हमारे, हमारे दादा परदादा में आवा आया करते थे, तो उनके बाद किनमें मेरे दादाजी गुजरने के बाद किसी में नहीं आए थे, पिताजी में भी नहीं आए थे, तो फिर मेरे अंदर आने लग गए।
अच्छा। हम्म। अब पिताजी में भी नहीं? अच्छा। अच्छा। यार एक मैं आपको चीज बताता हूँ, यहाँ पर क्या होता है भाव, ठीक है, ये मसानिया धाम भैरव धाम है और मैं जहां तक जानता हूँ तो भैरव बाबा कभी भी शरीर में नहीं आते। अगर वो शरीर में आ जाएंगे तो भाई इंसान का जो शरीर है ना वो फट जाएगा, दो हिस्सों में अलग हो जाएगा। उनका केवल उनकी छाया पड़ती है इंसान पर, उनका केवल भाव आता है एक, पर भाव आने के बाद में इंसान को कुछ पता नहीं रहता, इतना मैं जानता हूं। बाकी अब अब जानेंगे राजू लाल जी से कि आखिर इन्होंने क्या क्या किया यहाँ पर और इतना जो चमत्कारी धाम है ये ये कैसे इसका प्रचलन हुआ, कैसे लोग यहाँ पर आने जाने लगे।
ये जब मैं मतलब तेईस साल का हो गया था। तेईस साल के में मेरे मैं काम करता था मिस्त्री का, तो मैं रोज काम पे जाता था, रोज बाबा की एक अगरबत्ती लगाता था मैं, बस इससे अलावा कुछ नहीं करता था।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो एक दिन रात को तब मेरी तबीयत खराब हो गई थी, तो निंद्रा आ रही थी, निंद्रा में बाबा अचानक से मेरे शरीर में प्रवेश करा, छाई पड़ी उनकी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
तो मेरी तबीयत मतलब छः महीने तक ऐसे तबीयत खराब रही।
हम्म।
उसके बाद कई बाबाओं के पास ले गए थे मेरे को, तो कहीं मतलब बात नहीं की थी।
अच्छा।
तो यही एक दिन मेरे पिताजी ने परेशान होकर पूछा कि आप कौन हो, कहाँ से आए हो, हमको बताओ। तो बाबा ने पूछा कि हम आपके कुल देवता हैं, आज के बरसों पहले आया करते थे, तो अब हमको बताए।
हम्म।
तो बाबा ने बताया हम बरसों पहले आए थे, वही बाबा हैं। तो मेरे बाबा ने बताया था मैं आपका कुल देवता हूँ, भैरू जी मसानिया।
अच्छा। हम्म।
तो बाबा ने, पिताजी ने पर्चा मांगा था कि मेरे पिताजी की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब रहती थी, तो मेरे बाबा ने उनको प्रथम पर्चा उन्हीं को दिया था।
अच्छा।
तो मेरे पिताजी आज बिल्कुल ठीक है।
हम्म। अच्छा।
उसके बाद मेरे भैया, मेरे भाई थे, तो अचानक से उनकी आंखें रोशनी गी हुई थी, तो मतलब उनको कुछ नहीं दिखता था।
अच्छा।
तो बाबा ने उनको पर्चा दिया, तो कहने का मतलब उसको दिखने लग गए आज आज उनको दिख रहा है और वो मौजूद है, उनको दिख रहा है।
अच्छा।
तो बाबा की ये कृपा हुई। तो फिर धीरे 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 मेरे परिवार से धीरे धीरे थोड़े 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 आते आते आज लाखों की भीड़ लगने लग गई यहाँ पे।
हम्म।
ये
अच्छा, तो मतलब सबसे पहला जो चमत्कार था वो ये था कि अ, अ, रोशनी किसकी आई थी आपके?
मेरे भाई की, मेरा बड़ा भाई है।
आपके भाई की, जो आंखों की रोशनी आई थी, तो सबसे पहला चमत्कार तो ये था बाबा का।
हम्म, ये है हाँ।
अच्छा, और आज यहाँ पर किन किन चीजों का समाधान होता है?
यहाँ आज हर चीज का इलाज होता है, जैसे भूत प्रेत बाधा, तो उनका तुरंत इलाज हो जाता है यहाँ पे।
हम्म। हम्म।
वो सबसे ज्यादा निसंतान का होता है, क्योंकि बहुत से औरतें हैं, बहुत से मेरे भाई बहनें हैं, उनके बच्चा नहीं लग रहा है, तो उनका पर्चा दिया है बाबा ने।
हम्म। हम्म।
कम से कम दो सौ तीन सौ चार से बांझड़ियों का इलाज किया है मेरे बाबा ने।
अच्छा।
उनका चम सिर्फ बबूत से इलाज हुआ है उनका, बबूत से चमत्कार, मूली का धागा और बबूत से ही इलाज हुआ है उनका।
अच्छा, जो बबूत होती है, राख होती है, बिल्कुल।
आज वो वो भी मौजूद है सब और तैयार है।
हम्म।
आज उनके बच्चे गोद में खेल रहे हैं।
अच्छा।
और बाबा के स्वामियाँ लेती है, मीठी स्वामनी आती है बाबा के।
अच्छा।
ये पशु बलि ये नहीं दिए जाते हमारे यहाँ पे।
हाँ। सवा मनी के अंदर मतलब मिठाई, हाँ।
ये मिठाई, मतलब लाडू की मिठाई, जैसे मतलब चूरमा बाटी,
अच्छा, जो अपने राजस्थान का फेमस है दाल बाटी चूरमा जो भी।
हाँ हाँ बस यही
अच्छा, उनकी प्रसादी यहाँ पर।
यहाँ पर आती है।
हाँ हाँ।
हाँ, तो बहुत से धूम धड़ाके से करते हैं, कोई गरीब है तो उसकी स्थिति से कर देते हैं, वैसे वह करते हैं।
हम्म। हाँ, जैसी जिसकी कंडीशन है वैसे करते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो आपसे ये चीज जानना चाहूंगा कि यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं और औरतों के अंदर अधिकतर जो ओपरी होती है, जो उनके अंदर बॉडी के अंदर प्रवेश होती है, कहीं चौराहे पर कोई किसी के ठोकर लग गई या और कुछ हो गया, जैसी जिसकी जहां पर सिचुएशन है उस हिसाब से उस बॉडी के अंदर वो चीज प्रवेश करती है, उसका निवारण कैसे होता है?
हम्म।
और पर्टिकुलर कोई एक एक केस मेरे को ऐसा बताओ जो बहुत खतरनाक था यहाँ से और उसका समाधान आपने किया।
एक ऐसा केस आया था मेरे पास जिसके तीन शक्तियां लगी हुई थी, तीन शक्तियां लगी हुई थी और शमशान से लगी हुई थी इसकी।
अच्छा।
उसका कहीं पे इलाज नहीं हुआ। उन्होंने मतलब थक गए दूर दूर जाके, या मेरे पास आए थे तो बाबा तीन चौकी सात चौकी बुलाए थे उनको।
हम्म। अच्छा।
तो उनके शरीर में इतनी इतनी पावर ऊर्जा थी तो तुरंत उसका जो बोल देते थे तो वो पूरा होता था। इतनी खतरनाक आती थी उसमें, अपने शरीर पे चीरे मार लेती थी, अपने बाल खुद खा जाती थी।
अच्छा।
इतना हुआ था उसके साथ में, मतलब मतलब जैसे मांस होता है तो मतलब उसमें जब आते थे तो वो मांस भी खा जाती थी।
हम्म।
इतना खतरनाक केस आया था मेरे पास, सब ये बोलने लग गए कि इसका इलाज कोई नहीं कर सकता।
हम्म।
तो मैंने उसका इलाज, मेरे बाबा ने उसका इलाज इस तरीके से किया कि सब भभूत से उसका इलाज हुआ।
हम्म।
और वो यहाँ परिक्रमा खाई थी, बहुत परिक्रमा खाई थी, बहुत परिक्रमा खाई थी।
हम्म।
तो उन्होंने बाबा ने पूछा उनको कि क्या चाहिए, तो बाबा ने उसको बोला कि क्या चाहिए थी, उसने बोला कि मेरे को मांस चाहिए। तो बाबा ने बोला मांस तो है नहीं, तुम्हें इसका शरीर छोड़ना होगा।
अच्छा।
तो उसने छोड़ा नहीं, बहुत दिनों तो छोड़ा नहीं, छोड़ा नहीं। तो फिर बाबा ने ऐसी शक्ति हाथ रखा था उसके सिर पे, कुछ देर तक पकड़ा रखे बाबा ने उसके मतलब सिर को, तो उसके शरीर से अपने आप ही नकारात्मक ऊर्जा दूर हो गई।
हम्म।
आज वो बिल्कुल ठीक है, उसके शरीर में कुछ भी नहीं है।
हम्म।
आज उसके एक बच्ची लड़की है, उसके जब वहां आई थी यहाँ पे तो उसके शरीर में इस तरह से, इस तरह से शक्ति भरी थी, तो मतलब उसको देखते ही डरते थे लोग, इतना खतरनाक उसमें आता था।
अच्छा। हम्म।
तो बाबा ने उसे बबूत से उसके माथे पे तिलक खांचा और कुछ समय तक उसके माथे को पकड़, सिर के पकड़ के रखा और वह आज बिल्कुल ठीक है।
हम्म। अच्छा, चलो।
तो शमशान की इतनी बढ़िया शक्तियां थी उनके, खतरनाक से खतरनाक चीज थी, मतलब खुद के शरीर को चीरने लग जाती थी।
अच्छा।
आज वो निशान उसके शरीर पे है।
तो अ, मैं जहाँ तक जानता हूँ तो अ, उसके अंदर कुछ तो बोलती होगी, मतलब कि मैं कोई औरत हूँ, कोई चुड़ैल हूँ, कोई।
हम्म। वो, वो बोलती थी कि मैं एक तो मतलब बाहर की पढ़ाई शक्ति हूँ, यानी गंदी शक्ति हूँ, मतलब अघोरी की शक्ति बढ़ रखी थी उसमें।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो उन्होंने बोला मैं अघोरी की शक्ति हूँ, और एक बोले थे मैं चुड़ैल हूँ, और एक, एक ने बोला था कि मैं ऐसी चीज हूँ जो मुझे कोई परास्त नहीं कर सकता, तो मैं एक ऐसी शक्ति हूँ तो मेरे को सिर्फ मांस चाहिए, मतलब ऐसी चीज थी उसके अंदर।
अच्छा, गंदा गंदा चाहिए, गंदा भोग चाहिए।
गंदा ही उसका काम था, हाँ गंदा भोग था उसके पास, वो गंदा ही मांगती थी, किसी से पजामा नहीं खाती थी, उसको बेबसी बेबस रखती थी।
अच्छा।
तो वो एक ही बात बोलती थी कि मैं इसको लेके जाऊंगी, लेके जाऊंगी, लेके जाऊंगी।
तो उसके अ, वो जो बॉडी के अंदर आई थी, उसके घर पे भी कोई नुकसान पहुंचाया था उसने?
हाँ, घर पे नुकसान पहुंचाया था अपने शरीर को, अपने पिताजी को, अपने भाई को, बहुत ज्यादा।
सु- नुकसान पहुंचाने का मतलब क्या, जान से खत्म करना या
ये मतलब जान से खत्म कर दिया उसके पिताजी को, तो मतलब जान से ही खत्म कर दिया पिताजी को।
पिताजी को? अच्छा।
मर गए वो, कहने का मतलब आज इस दुनिया में नहीं है वो। उसका इलाज किया था तो उसने बोला था कि मेरा इलाज मत कराओ, मैं खा जाऊंगी, खा जाऊंगी, तो उसने वास्तव में ही उनका जीवन समाप्त कर दिया। आज वो दुनिया में नहीं है।
अच्छा।
तो थक गए वो, कहीं ले जाने का नाम ही नहीं लेते थे, डरने लग गए थे उनसे लोग। तो उसको मेरे पास लाए थे, मेरे को भी ऐसे ही बोला था कि आप मेरा इलाज करोगे तो आपको भी मैं खा जाऊंगी।
हम्म।
तो मेरे बाबा ने उसका इलाज किया, प्रेम से नहीं माना तो थोड़ा दो चार उसके मार दी तो आज वो बिल्कुल ठीक है।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
और एक ऐसी लड़की पाँच चार साल की,
और पाँच चार साल की लड़की।
हाँ पाँच चार साल की लड़की थी और ऐसे मतलब बहुत से लोग आए थे तो उन्होंने बोला कि महाराज जी आप इस बच्चे का इलाज कर सकते हो, तो मैंने उनका बोला कि यहाँ लेके आओ उनको एक बार।
अच्छा। हम्म।
तो पाँच चार साल की लड़की थी, उसमें इतनी जबरदस्त आ रखी थी, उसको खाना पीना छुड़ा दिया।
हम्म।
साल साल भर से वो कुछ खाती पीती नहीं थी बिल्कुल भी।
अच्छा। चार पाँच साल से।
पाँच साल से मतलब पाँच पाँच किलो चार चार किलो आटा खा जाती थी, फिर भी वो मतलब भूख भूख नहीं लगती थी और फ्रेश होने नहीं जाती थी वो।
भूख भूख खत्म नहीं होती उसकी। ओहो।
आज भी मौजूद है वो।
अच्छा।
मैंने बाबा ने उसका इलाज किया, उसमें भी एक चौराहा था, आज लोग उसको हल्के में लेते हैं कि बहुत से लोग हैं जो चौराहे पे काला जादू करते हैं।
हाँ। हाँ होता है बहुत सा।
तो लोग ऐसे ऐसे लोग हैं कि अपने नशे से घमंड में है तो होते हैं ऐसे लोग, वो मानते नहीं है इस चीजों को कि कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता है।
हाँ हाँ। हाँ।
बाइक निकाल बाइक निकाल दी, ठोकर मार दी।
उसमें बाइक निकाल दी, ठोकर मार दी। हाँ।
लड़कियां बहुत से ऐसी होती है जो घमंड से क्या होगा मेरा, ठोकर दे दी थी।
हाँ सही है।
ऐसे ही उस बच्चे के अंदर ठोकर लगने के कारण ऐसी चीज प्रवेश हो गई, तो अस्पताल वगैरह सब कुछ दिखाया उसको, डॉक्टर ने भी मना कर दिया इसका इलाज नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
पाँच पाँच किलो आटे खा जाती थी वो, अपने घर वाले से पचती नहीं। पांच कुल पांच साल की बच्ची
पाँच किलो आटा पाँच साल की बच्ची।
हम्म आज मौजूद है वो।
अच्छा।
ये कोई देखा वाली बात नहीं, आज मौजूद है।
हम्म।
और इस समय वो यहाँ नहीं है, वो उसके घर पे उसको बाबा ने बिल्कुल ठीक कर दिया।
हम्म।
आज वो हमारे इस बाबा का गुणगान गा रहे हैं।
हम्म।
उसके भी बाबा वो मानी नहीं थी कि मैं चौराहे से इस बच्चे ने बाल खुले थे तो इस बच्चे ने दोस्तों के साथ जैसे उनकी सहेलियों के साथ में रोड से निकल रही थी, तो बाकी सहेलियां थी तो उन्होंने बोल दिया कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता है, तो उसने ठोकर मार दी।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ।
तो उसमें इतनी भयंकर चीज आ गई, तो उसका खाना पीना हराम कर दिया। और खाती थी तो बहुत खाती थी, उसको फ्रेश होने भी नहीं जाती थी।
अच्छा।
वो हजम कहाँ जाता था, उसके घर वाले खुद परेशान हो गए, इतना आटा खाती है कहाँ जाता है। ऐसा उसके साथ में हुआ। यहाँ बाबा के पास लाए उसको और आज वो बिल्कुल ठीक है।
हम्म।
बाबा ने बिल्कुल अच्छे तरीके से उसको ठीक किया। वो मानी थी इसके लेके जाऊंगी लेके जाऊंगी, तो कुछ बाबा ने उसके हाथ की मारी, कुछ खांडे से उसको मारा, तो आज वो बिल्कुल ठीक है।
हम्म। अच्छा चलो बहुत बहुत बढ़िया। और एक और चीज है, बहुत से लोग भक्त बन के बैठे रहते हैं काली माता के, अघोरी बाबा के, गोरखनाथ के, भैरव बाबा के, ठीक है, और राजस्थान के बहुत सारे देवता हैं अपने, तेजा जी है, रामदेव जी I think. तो मैं जहाँ तक जानता हूँ तो भैरव बाबा के जो पुजारी होते हैं, ठीक है, उनको कुछ सिद्धियां प्राप्त करनी होती है, सिद्धियां मतलब शमशान की सिद्धियां भी होती है। और ये तो मसानिया भैरव है, मसानिया भैरव मीन्स शमशान के भैरव, काल भैरव, और जिसका क्षेत्रपाल ही भैरव है, उसका तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
हम्म। हाँ, भैरव है, कुछ नहीं बिगाड़ते, क्योंकि सबसे बड़ा भैरव, भैरव सब मुख्य मुख्य भैरव में शमशान भैरव सबसे ऊपरे भैरव है।
हाँ।
अघोर भैरव, काल भैरव, मसानिया भैरव, वीर भैरव, भद्र भैरव, विकराल भैरव, सब ये एक ही रूप है सबका।
हम्म।
इनको जगाने का अलग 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 तरीका होता है, अलग अलग तरीके से। जैसे सात्विक लोग हैं तो सात्विक तरीके से बुलाते हैं, जैसे कोई गलत काम करता है तो वो गलत तरीके से बुलाते हैं, और कोई अलग अपना काम करवाना चाहते हैं तो अपने तरीके से बुलाते हैं।
हम्म।
देखो, मैं जब मेरे शरीर में बाबा आए थे तो मेरे को कुछ पता नहीं रहता था।
हम्म।
मेरी तबीयत अचानक खराब हो जाती थी, कभी कहाँ फड़क देते थे, कभी कहाँ फड़क देते थे, अधिकतर ज्यादा शमशान में ले जाते थे।
हम्म। हम्म।
उस समय तो मेरे को याद नहीं रहता था, तो मेरे को वापस जैसे होश आता था तो मेरी हालत ऐसे खराब हो रखी थी, जैसे बस।
हम्म। होश शमशान के अंदर ही आता था या घर पे?
हाँ, शमशान नहीं, शमशान में आता था।
अच्छा।
यहाँ से तो भरिश्ता था तो मेरे को कुछ होश नहीं रहता था।
अच्छा।
रात को बारह एक बजे, दो बजे, मतलब पहले नहीं नौ बजे तो नहीं, बारह एक बजे दो बजे का लमसम उठा के ले जाता था मेरे को, और मैं वहाँ जाके पड़ जाता था।
हम्म।
तो घंटे दो घंटे अब शमशान के साथ होली हड्डियां जैसे शमशान में राख होती थी तो उसमें मैं पड़ा रहता था, जैसे लेटा रहता था जमीन के ऊपर, मेरे शरीर में भभूत लगी हुई थी चारों ओर।
हम्म। अच्छा।
मेरे को होश आता था तो मैं वहाँ थोड़ा सा डर जाता था।
अच्छा।
पहले पहले आता तो सब डर जाते हैं कि अचानक मसान में जाते हैं तो डर जाता है, डर लगता था।
हाँ बिल्कुल।
तो यहाँ घबरा के वापस आता, हाथ जोड़ के प्रणाम करते बाबा को वापस आता। तो कुछ साल छह महीने तक ऐसा कुछ चलता रहा।
हम्म।
तो एक दिन फिर मैं बाबा से यही बात हुई थी, तो मेरे पिताजी ने सब बात की थी। तो फिर उसके बाद में मैं शमशान में यही बाबा का आगमन हो गया। हमने हाथ जोड़ लिया कि बाबा यहीं आओ आप और अपने हिसाब से आओ।
हाँ। हम्म हम्म।
तो बस फिर उसके बाद में बाबा आने लग गए और दुनिया का उद्धार करने लग गए।
बिल्कुल।
बहुत से लोगों का इलाज किया, धीरे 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 एक दो तीन पाँच, शुरू शुरू में दो तीन आदमी, तीन चार आदमी ऐसे उनका इलाज होता गया।
हम्म हम्म।
पब्लिक से पब्लिक जुड़ती गई, मैंने किसी को नहीं बुलाया, अपने आप से आते गए लोग, उनका इलाज होता गया।
हाँ बिल्कुल सही है।
आज भी इलाज हो रहा है और बहुत से लोग आ रहे हैं मेरे पास, जो आता है उसका इलाज होके ही जाता है यहाँ से।
हम्म। अच्छा, चलो बहुत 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 बढ़िया बात है।
तो ये मेरे साथ हुआ था।
और एक और मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग पुजारी बन के बैठे रहते हैं, ये भी आपको पता है, ठीक है, कि, किसी ना किसी के, और उनको कुछ सिद्धियां प्राप्त करनी होती है, ठीक है।
हाँ, ये तो है। हम्म।
और मैं जहां तक जानता हूँ कि जो मसानिया भैरव, काल भैरव अपने, उनकी भी आपने सिद्धियां प्राप्त करी होगी।
हम्म। हाँ, फिर तो करिए।
हैं?
हाँ।
कभी ऐसा हुआ है कि बाबा ने आपके शरीर पर आए नहीं बाबा, और आप खुद गए शमशान में और वहां पर रातों को सिद्धियां करी हो आपने?
हाँ। पहले मेरे को बहुत डर लग रहा था, क्योंकि शुरू शुरू में तो क्योंकि मैं काम करता था मिस्त्री का, तो इसमें तो डर लगता ही है, क्योंकि फिर बाद में धीरे धीरे रोज ले जाता था तो पड़ जाता था, शमशान में ले जाता था तो यार होश नहीं रहा, और धीरे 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 मेरा दिल जागरूक हो गया, डर खत्म हो गया मेरा।
अच्छा। हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो फिर मैंने एक दिन विचार लगाया कि लोग कहते हैं कि विद्या होती है, मंत्र जागृत करना होता है, तो मैं भी कुछ साबरी मंत्र वहाँ शमशान में जाता था, धीरे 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 ऐसे मतलब एक्टिव वहाँ होने लग गया।
हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो वहाँ पे मैंने पढ़ाई की, बाबा की पढ़ाई की, तो कुछ शक्तियां नजर आती है, क्यों हर एक को नजर नहीं आती वो, क्यों पढ़ाई करने वाले को ही नजर आती है।
हाँ बिल्कुल।
तो मैं वहां जाता था शमशान में, ये शराब लेके और कुछ पान का बीड़ा, लाडू, मिठाई और कुछ कलेजी, वहां पे मतलब खून वगैरह ऐसा चाहता था बाबा को।
हम्म। हाँ।
तो वो तो भोग लेते हैं शमशान की, बाबा नहीं लेते हैं उनके काल भैरव शमशान लेते हैं, तो वहां पे जरूरी नहीं है कि काल भैरव ही आता है, काल भैरव के पहले शमशान की शक्तियां जागृत होती है, क्योंकि भैरव के पहले शक्तियां चलती है, तो भैरव स्वयं नहीं आता है, भैरव की शक्तियां आती है।
काल भैरव थे बाबा का भोग था। हाँ। हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
पहले उनकी जो डाकनी भूतनी चुड़ैल जो भी होते हैं तो उनके बीच में रहता है भैरव, तो उनकी सेनाएं आती है।
हम्म। उनकी सेनाएं आती है।
भैरव पहले भैरव कैसे आएगा, क्योंकि बाबा पहले परख करता है कि मुझे मेरा भगत कमजोर है या ये नीडर है, तो पहले शक्तियों को भेज दे।
हम्म।
कभी मिनकियां, बिल्लियां, ऐसे तरह तरह की अनेक चीजें मेरे पास आती थी, तो उनको भी कुछ भोग दिया दिया करते थे।
हम्म।
लास्ट में भैरव उत्पन्न होते थे। तो अब देखो भैरव तो पूरा प्रकट होता नहीं है, क्योंकि इंसान की इतनी शक्ति नहीं है जो भैरव की शक्ति को देख सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, वो तो बस उसकी आवाज मारते हैं तो उसके हिसाब से हम भोग दे देते हैं।
हम्म।
तो ऐसे कुछ सिद्धियां की है मैंने, और आज मेरे बाबा की कृपा से आज मेरे पास है, और मैं खुद आज मेरे बाबा मुझे ऐसा बना दिया, बाबा ने कठोर दिल वाला बना दिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बहुत डर लगता था, बहुत डर लगता था, क्योंकि मैं मेरा उस समय तो बचपन था, तो उस चीजों से मैंने खूब चीजें सीखी है।
हम्म हम्म।
आज ऐसी चीजें जैसे ऊपरी बाधा होती है, कुछ मारने पीटने से जाती नहीं है तो उनको भोग देना पड़ता है। वो मांगती है कि मेरे को शमशान में चाहिए, ऐसी चीजें चाहिए, इस चीजें ये चीज दोगे मेरे को तो मैं इसका शरीर छोड़ूंगी, तो ऐसे छोड़ना पड़ता है, ले जाना पड़ता है, तब जाके उनके साथ छोड़ती है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
ये मेरे साथ हुआ था और ऐसे ऐसे मैं किया था, तब जाके आज मेरे बाबा या एक्टिव हुए या रहे हैं।
हम्म।
मेन स्थान भैरव का शमशान में ही होता है, तब तब वो आता है।
अच्छा।
तो शनिवार इतवार को यहाँ चौकी लगती है, क्योंकि शमशान में इतनी प्रजा तो बेली कर नहीं सकते हम।
हाँ बिल्कुल।
तो मैंने निजी धाम या मेरी खुद की जमीन में, मेरी जायदाद में इन बाबा का यहाँ स्थापना की थी।
हाँ। मंदिर स्थापना करी।
मैंने कुछ नहीं था यहाँ पे, कुछ भी गाना का मिट्टी का ढेर था, उस मिट्टी के ढेर पे मैंने मेरे बरसों से पुरानी मूर्ति थी, तो वहां से बाबा का आदेश हुआ कि बेटा यहाँ पे प्रजा आएगी नहीं।
हम्म। हम्म।
तो पहले मैं भी विश्वास नहीं करता था बाबा पे, तो मेरे को खुद को भी पर्चा मिला है बाबा का, क्योंकि मेरी भी तबीयत खराब हुई थी उस समय, तो मेरे बाबा ने मुझको पर्चा दिया खुद को स्वयं को, तो मैंने फिर मानना शुरू किया।
अच्छा। हम्म।
मैं भी नहीं मानता था इन चीजों को, बाबा होता है ये होता है।
हम्म।
मेरे जब मेरे में गुजरी, मैंने देखा, मैंने प्रयास किया, देखा, मुझे मुझ ऊपर बीती, तो मैंने स्वयं देखा कि मेरे बाबा मेरे एक बार मेरे सामने साथ साथ खड़े हुए थे कुछ सेकंडों के लिए, तो मैं बोल नहीं पाया।
अच्छा।
बोला था उन्होंने कि बेटा बोल नहीं, तो मैंने बोल नहीं पाया था। उन्होंने सिर्फ मेरे साथ मेरे को आशीर्वाद देके गए थे। आज उन्हीं का आशीर्वाद चल रहा है।
चलो।
मिट्टी के ढेर से आज आपके सामने इतना बड़ा मंदिर निर्माण कर दिया।
बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत बढ़िया। हाँ।
मैंने कुछ नहीं लगाया, सब भक्तों ने ये किया है। मैंने कुछ नहीं लिया है, कुछ नहीं करता हूँ मैंने, बस बाबा का आशीर्वाद सही सब काम होता है।
अच्छा।
बहुत से लोग पैसे वगैरह ये मेरे को कुछ नहीं चाहिए।
हुँ, हुँ।
हाँ जो हाँ
हाँ, बहुत सारी जगह सुनते हैं कि अ, कहीं के कहीं पे चले जाओ तो पैसे से गरीब अ, जो किस स्थिति से गुज़र के आया है और कैसी कंडीशन में अपने को पता नहीं रहता। फिर भी कुछ लोग अ, उनसे पैसे माँग लेते हैं, तो उस पे क्या बोलना चाहोगे आप?
हाँ बहुत सारे मांगते हैं उसके, चलो कोई बात नहीं, मांगते हैं पैसे दे देते हैं, मान लो देते हैं, फिर भी उनका इलाज नहीं होता तो उनकी आत्मा दुखी होती है, दुखी होती है आत्मा, तो उनका भाव ऐसे कहता है, क्योंकि हमारा जो स्थान है वो पिटता है।
हाँ। हाँ, बिल्कुल।
पिटने का मतलब कि उसका जो भाव होता है, शरीर होता है, भगवान होता है, तो उन पे दाग लगता है। कि ऐसे लगता है कि हमने बाबा तो लेते नहीं है पैसे, बाबा को क्या जरूरत है पैसों की।
बिल्कुल। हाँ, बाबा को क्या ज़रूरत है?
हाँ हाँ मानता हूँ कि बाबा के लारे बैठे हैं तो पैसे तो चाहिए ही है, लेकिन पैसे का यूज करना उसका थोड़ा हिसाब से।
हाँ।
जैसे मान लो अभी कोई बच्चा आ गया, उसकी गरीब स्थिति से उसके घर में खाने के पोड़े पड़ रहे हैं, तो उनको हमने बीस पच्चीस हजार उठा के बताया, वो तो कर्ज करेगा, अपनी रकम रखेगा, पांच के सैकड़े कुछ भी करेगा, वो ब्याज पे उठा के लेकर आएगा और वो लाके इलाज करवाएगा, फिर भी उसका इलाज नहीं होगा तो उसकी आत्मा दुखी होती है, दुखी होती है तो धाम पिटता है, धाम की बदनामी होती है, भक्तों की भी होती है, बाबा की भी होती है।
हुँ, हुँ। हाँ, सही है। हुँ। बिल्कुल। हाँ।
तो ये ये मेरा यही कहना, हाँ लो पैसे कोई बात नहीं, लेकिन उसका इलाज ऐसा करो तो उसका भाव जागे और एक दूसरे को वो लेके आए।
हाँ।
आज मेरे पास आते हैं, मैं किसी से कुछ नहीं लेता हूँ और मेरे लगता है यहाँ पे, तो जैसे मान लो कोई सामग्री लगती है तो उन्हीं को बता देता हूँ ये सामग्री लाना, और जो आपके भेंट सजाए जो बाबा के पास चढ़ जाता है उसी से मेरा गुजारा चल रहा है।
हुँ। हुँ। हुँ।
आज मेरे कोई मकान अकान नहीं है, मैं तो इस मंदिर पे बैठा हूँ। मैंने
बिल्कुल, बहुत सारी तो बातें हो गई। अब मैं एक सवाल और पूछूँगा आपसे कि यहाँ पर अपना स्थान है, ये धाम है, सब कुछ, हर चीज़ का निवारण होता है, दुःख, दर्द सब कुछ।
हाँ सब होता है।
पर मेन जो यहाँ पर जो लोग आते हैं, स्पेशल किस चीज़ के लिए आते हैं?
यहाँ स्पेशल जैसे निसंतान का सबसे ज्यादा निसंतान का और एक भूत प्रेत बाधा होती है, और तीसरा पॉइंट जैसे लकवा होता है, पैरालिसिस हो जाता है, अचानक से पैर बंद हो जाते हैं उनके, तो इनका इलाज, इन तीन चीजों का इलाज सबसे ज्यादा सौ में से सौ प्रतिशत यहाँ हमारे होता है।
ठीक है। हुँ, बिल्कुल। हाँ, पैरालाइज़। हुँ।
अभी गई संडे की बात है, एक बच्ची थी अठारह उन्नीस बीस साल की, तो उसको गोद के अंदर लेके आए थे उनके माता पिता, तो यहाँ लाके पटके थे, हजारों यात्री देख रहे थे, सोच रहे थे ये क्या चलेगी, तो बाबा ने उससे ऐसा चमत्कार किया कि यहाँ से वो चली उठी फिरी, और कम से कम चार साल, तीन चार साल, पांच साल से वो चल नहीं पा रही थी।
अच्छा। हुँ, हुँ। अच्छा। हुँ। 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 हुँ।
यहाँ आते ही बाबा ने उसके शरीर पे बाबा ने उसके फंका फेरा और बबूत लगाई और बाबा ने बोला कि बेटा उठ, तो बेटा उठा और चलने लग गई।
हम्म। हम्म।
उसकी माँ खुशी से झूमने लगी।
हम्म।
बाबा का चमत्कार था।
हम्म।
और ये निसंतान महिला है तो आज उनके पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद यहाँ से मिलता है और उनके आज सौ में से सौ प्रतिशत इलाज है यहाँ पे।
हम्म।
और बाकी तो देखो अगर भगवान ने किसी की झोली किस्मत में ही नहीं भरी है तो उसका तो हम भी कुछ नहीं कह सकते, वो तो भैरू जी जानता है, बाबा ही करता है उनका इलाज।
हम्म। बिल्कुल।
और वैसे तो यहाँ से निःशुल्क इलाज सौ में से सौ प्रतिशत होता है।
हम्म।
पेरेलेंस से मैंने खुद जैसे जब बाबा की किरण पड़ती है मेरे शरीर पे तो मेरे को उस समय कुछ होश नहीं रहता है।
हम्म।
फिर बाद में मैं उठता हूँ, मैं भी खुद खुद मैं खुद आश्चर्य से जनिक करता हूँ कि कैसे चली ये।
हम्म।
लोग मेरे को कहते हैं ये चली, लोग वीडियो में भर के मेरे को बताते हैं लोग, तो मैंने देखा है, मेरे को विश्वास हो गया।
ना बिल्कुल। अच्छा। और एक और चीज, चमत्कार तो खैर मानते ही हैं और है, पर मंदिर के अंदर कुछ चमत्कार हो।
हाँ हम्म। मेरे मंदिर के अंदर इस बाबा का ऐसा चमत्कार है यहाँ से, क्योंकि बहुत से लोग देखो भाव में दारू पी जाते हैं, वे मतलब बोतलें खोलते हैं।
हाँ होता है, होता है बिल्कुल।
तो मेरे तो देखो हाँ मेरे बाबा आता है तो कभी कभी दो तीन बोतलें एक साथ गिटक जाता है।
हम्म।
तो अब मैं क्या, मेरे यहाँ पे और भी पूर्वज है, मेरे दादाजी की समाधि है यहाँ पे, जिंदे समाधि ली रखी है मेरे दादाजी की समाधि है यहाँ पे, थोड़ी कुछ दूर एक आधा मीटर पाँच चार मीटर दूर मेरी दादाजी की समाधि है।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो इसलिए हमारे यहाँ मस्त चलता नहीं है दारू।
हम्म।
और इनके करीबी जैसे फेस टू फेस अड़ा के बाबा भैरू जी के रामसा पीर का मंदिर है, तो हमारे पुरखों से चल रहा है, तो इसलिए बाबा ज्यादा दारू यूज नहीं करते।
हाँ।
तो यहाँ सबसे बड़ा चमत्कार है प्याला, दारू का प्याला होता है खपर, तो उसमें भर के रख दो, वो ऑटोमेटिकली खाली हो जाता है बारह घंटे के अंदर ऑटोमेटिक।
हाँ बिल्कुल। हम्म। अच्छा।
ये हमारा देखा हुआ है। और नहीं जो जो ये विश्वास नहीं करते हैं तो अपने हाथों से भर के देख ले हुए यहाँ पे, ये दस बारह घंटे में ऑटोमेटिकली दारू खत्म हो जाती है उसमें।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये सबसे बड़ा चमत्कार।
सबसे पहले दोस्तों एक चीज बताना चाहूंगा मैं आपको, मंदिर का स्पेशल अंदर की बात कर रहा हूँ, जो मेरे पीछे की तरफ आप बाबा की मूर्ति देख रहे हो, वहां पर जो दारू के प्याले होते हैं, I think शराब के प्याले, वो मसाने भैरव है उनके चलते हैं। पर जो हमारे साथ में राजू लाल जी है, जो यहाँ के पुजारी है, संचालक है, उनके बिल्कुल नहीं चलती, क्योंकि उनका जो पूर्वज है उन्होंने जिंदा समाधि ली हुई है, तो बिल्कुल गंदी चीजें अलाउड नहीं है इनके, पर बाबा के चलती है। और यहाँ पर एक चमत्कार ऐसा है कि अगर उस प्याले के अंदर आप शराब डाल के बाबा के सामने रखोगे तो वो ऑटोमेटिक बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो ये बहुत बड़ा चमत्कार है और मैं बिल्कुल खुद आश्चर्यजनक हूँ यार कि वास्तव में एक ऐसा सीन भी यहाँ पर होता है। चीज़ दोस्तों ये भी बताना चाहूँगा कि जब राजू लाल जी के अंदर बाबा प्रवेश करते हैं, बाबा की I think छाया पड़ती है और उनकी किरण पड़ती है इनके ऊपर, तो इनके अंदर जब बाबा आते हैं, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि गुस्से के अंदर, मैंने खुद ने एक्सपीरियंस लिया है यहाँ पर आकर धाम पर, और ये मतलब एक एक साथ दो दो तीन तीन बोतलें शराब की खाली हो जाती है, पर जब बाबा इनके अंदर से I think निकलेंगे, वो छाया हटेगी, तो बिल्कुल सोफी होते हैं, एक परसेंट नशा नहीं होता। नशा बहुत दूर बात है दोस्तों, बदबू भी नहीं आती मुँह से, ये भी बहुत बड़ा चमत्कार है। एक और सवाल, ये अपना सेकंड लास्ट सवाल है, इसके बाद में केवल एक सवाल और करूंगा।
हम्म। हाँ हाँ।
ये सवाल है कि यहाँ पर जो प्रेत बाधा होती है वो केवल बच्चियों के अंदर या जवान औरतों में होती है या बूढ़े लोगों में भी होती है?
हाँ हाँ। नहीं नहीं बूढ़े में भी होती है, बहुत से ऐसे बूढ़े में अस्सी नब्बे साल के में भी हो जाती है। अभी हाँ, अभी ये तीन चार तीन चार इतवार पहले एक अस्सी साल की मतलब बूढ़ी माँ थी, उसके अंदर इतनी खतरनाक प्रेत बाधा थी।
अस्सी नब्बे साल। हाँ।
उसके बेटे ने मतलब बचपन से लेकर चारों ओर घुमाते रहे उसको, बचपन से ही दिखा रहे हैं, तो भी उनका इलाज नहीं हुआ।
हाँ। अच्छा। हम्म।
यहाँ पे आई, अब वो प्रेम से तो मानते नहीं है क्योंकि अब अस्सी साल हो गए उसके बचपन से उसके शरीर में आ रही है, तो वो साथ छोड़ने के लिए मान नहीं रही है।
हम्म।
वो बिल्कुल ठीक होके गई है यहाँ से।
हम्म। अच्छा।
और वो बाबा को दो तीन इतवार होती है और धोखने के लिए आती है यहाँ पर।
मतलब दो या तीन संडे वो यहाँ पर धोख लगाने के लिए आते हैं।
हाँ, रेगुलर की जरूरत नहीं है कि भाई यहाँ आना ही पड़ता है, इलाज हुआ आपकी इच्छा अनुसार आते रहो, मान छह महीने दो महीने से आराम से आते रहो।
हाँ। हम्म। हम्म।
कुल मिला के दूर ना होना चाहिए, क्योंकि जब दूर हो जाता है तो फिर बाबा तो आपको समझता है कि हम भी कोई रिलेशन से जुड़ते हैं तो दूर होता है तो उसको तो भूलते ही हैं।
अच्छा। हम्म। हाँ बिल्कुल।
तो ऐसे भी शक्ति ऐसी होती है तो उसको भूल जाते हैं लोग, भूल जाते हैं, या ऐसी यहाँ शक्ति है, यहाँ से आते आने से मात्र से ही भाव जगता है।
हाँ बोलते हैं। हम्म। अच्छा।
ये यहाँ सका है हमारे बाबा का।
और अब लास्ट और फाइनल कि यहाँ का जो एड्रेस और यहाँ पर अपने पास में क्या-क्या सुविधा है, जो लोग आते हैं बाहर से, UP, MP, Chandigarh, Gujarat, Haryana, Delhi, X Y Z, जहाँ से भी लोग आते हैं, तो उनके लिए सुविधा क्या है?
हम्म। इस किशनगढ़ जिला अजमेर, अजमेर से होते हुए किशनगढ़ रेलवे स्टेशन से टेम्पो मिलता है, तो वहां से सीधा ऊंटड़ा, ऊंटड़ा कम से कम सात आठ किलोमीटर पड़ता है रेलवे स्टेशन से, वहां से टेम्पो मिल जाता है।
बिल्कुल। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, किशनगढ़। हम्म।
ये किशनगढ़ अजमेर जो जिला है, अजमेर जिले में पड़ता है ये किशनगढ़, क्योंकि बाहर के लोग जानते नहीं है क्योंकि किशनगढ़ बहुत सारे हैं, तो ये अजमेर जिले में जो किशनगढ़ है उस वहां से रेलवे स्टेशन से रिक्शा होता है, वहां से आना पड़ता
हम्म। और किश, किशनगढ़ का नाम आते ही तो मैं एक बात बता देता हूँ कि किशनगढ़ वो ही किशनगढ़ जो एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी है, वो ही किशनगढ़ अजमेर के अंदर।
है अजमेर के अंदर।
यहाँ पर अपने पास में मान के चलो कि संडे को चौकी लगती है बाबा की, तो।
हम्म।
कोई भगत है वो सैटरडे को आ गया, शनिवार को आ गया तो फिर?
वहाँ यहाँ रहने की व्यवस्था है, खाने पीने की, नहाने धोने की, प्रेस व्रेस सब होने की कोई भी परेशानी नहीं है।
अच्छा।
आराम से रहो, खाओ पियो, आराम से। बाबा का भंडारा लगता है, एनी टाइम भंडारा लगता है, क्योंकि कोई यहाँ से भूखा नहीं जाता है। हमारा यहाँ सब हमारे यहाँ से होता है, कुछ कोई नहीं, कोई पैसा वैसा नहीं है।
हाँ बिल्कुल। बिल्कुल।
हाँ, कोई अगर श्रद्धा अनुसार धर्म करना चाहता है कि मैं भी कोई पांच बच्चों को या पांच मनुष्यों को खाना भोजन करवाना चाहता हूँ, तो वो इसको हिसाब से दो पैसे डाल के जाता है, तो उसकी मर्जी है।
हम्म हम्म,
ये ये धर्म के अनुसार सब चलता है।
बिल्कुल।
मैं तो धर्म ही कर रहा हूँ और धर्म से चल रहा है।
हम्म।
खाने पीने की, रहने की, कूलर की व्यवस्था, बेड वगैरह सब कुछ यहाँ पे है, पानी की व्यवस्था।
चलो चलो दोस्तों, ये बातें तो हो गई भाई, पूरी सुविधा है, ठीक है। और I think मैंने भी देखा है यहाँ पर कूलर पंखे हर कुछ है और संडे सैटरडे आपको खाना अवेलेबल मिल जाएगा। जो भी आना चाहे वो आ सकते हैं। और जिनके कष्ट है घर के अंदर, जिनका भाव है, दिल के अंदर श्रद्धा है बाबा के प्रति, भाई वो ही आए। टाइम पास करने वाले लोगों के लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है कि टाइम पास करने के लिए आप यहाँ पे आते हो, ठीक है। और जिनके कष्ट है परिवार में, फैमिली में, रिलेशन में, एक्स वाई जेड हर जगह, वो यहाँ पर आए और अपना कष्ट का निवारण करें, ठीक है। इसी के साथ में लेते हैं हम आज का पॉडकास्ट से अलविदा, मिलते हैं फिर नए पॉडकास्ट में, ठीक है।
वैसे भी।
जय श्री राम, जय भैरव बाबा।